हाई फ्रेंड्स मैं मनिस पानले मैं अपने चैनल UiPathRP में आपका स्वागत करता हूँ आज हम सिखेंगे UiPath में sequence में small project कैसे बनाए जैसे UiPath में दो तरह का project जैसे एक होता है sequence और एक होता है row chart तो यहाँ पर हम एक practical example लेंगे यहाँ पर हम देखेंगे sequence से एक hello print करेंगे कैसे देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो पहले हम UiPath studio जो हमने install किया है वो अपने system में उसको हम open करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर दिख रहा है UiPath studio इस पर आप जैसे ही click करोगे यह इस तरह का यहाँ पर look wise दिखेंगा starting चलिए अब यहाँ पर दिखा रहा है open start team tools setting help यहाँ पर हमें start करना है और start एक blank project से करना है हमें तो यहाँ पर यह देखें यहाँ पर start के अंदर यहाँ पर process है वहाँ पर हमें click करना है जैसे आप click करोगे यहाँ पर आएगा option new process का और यहाँ पर आपको name देना है और location तो आपका already selected है और आपको description कुछ है तो आप description डाल सकते हो यहाँ पर name में मैं डाल रहा हूँ hello project और location सेम रहेगा यह देखें जैसे यह आप नहीं डाला अगर आप नाम के बीच में यहाँ पर कोई space या कुछ और डालते हो तो यह error यहाँ पर आजाएगा क्योंकि आप यहाँ पर यह बता रहा है कि invalid character क्योंकि हम जो space दे रहे हैं यह ui path इसको एक character समझ रहा है तो आपको इसमें space नहीं डालना है आप इसमें अंडर्सकोर यूज़ कर सकते हो और without अंडर्सकोर यूज़ ऐसे ही without a space आपको यहाँ पर रखना है तो चलिए हम यहाँ पर अंडर्सकोर यूज़ कर लेते हैं hello अंडर्सकोर प्रोजेक्ट और यहाँ पर हम लिख देते हैं this is first welcome project of sequence ठीक है यह हमने लिख दिया अब हम create पर click करेंगे इससे क्या हुआ एक नया यह project खुल जाएगा यहाँ पर चलिए यहाँ पर लिख दे रेडी अब यह रेडी हो गया है यहाँ पर आपको main यह यहाँ पर एक area है जहाँ पर main है starting यहीं से होगा left side में आप देखोगा यहाँ पर activities है जो हमें use करना है अपने project में right side में यहाँ पर properties है और top पर आपका जो ribbon है जहाँ पर run save new यह सब command यहाँ पर है तो चलिए अगर हमें use करना है पहले sequence तो sequence में hello project करें पहले हमें एक sequence यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है drop activity here activity यहाँ left side में है तो यहाँ पर activity drop करने के लिए पहले हम sequence में start करें तो उसके लिए हमें यहाँ पर search करना पड़ेगा sequence यहाँ देखिए यहाँ पर favorite में दिख रहा है और यहाँ भी दिख रहा है control workflow के अंदर control के अंदर sequence तो आप यहाँ पर इसको drag and drop यहाँ पर कर देंगे और एक और चीज़ आप इसको right click करके इसको तो आप add to favorite में कर सकते हो ताकि next time आप आपको जब भी इसका यूज हो आपको देखिए यहाँ मैंने यहाँ पर 4-5 command को यहाँ पर डाल लखा है तो इस तरह से आप यहाँ पर right click करके किसी भी जिसमान लिए आपको click को करना है आप right click किजिए और add to favorite कर देजिए तो next time से आ तो sequence starting में हमें जब भी हम अगर sequence project पर काम करेंगे कोई भी अगर नए project बनाएंगे sequence में तो आपको sequence यहाँ पर add करना ही पड़ेगा यह आपका starting point है अब चलिए अब हमें एक message दिखाना है कि welcome to uipath rpa tutorial ठीक है welcome project तो इसके लिए अगर हमें message दिखाना है starting में तो उसके लिए पहले हमें एक message box चाहिए तो message box यहाँ पर आपको left side में activity मिलेगा तो मैंने यहाँ पर already favorites में डाल लखा यहाँ message box में यह देखिए आप इसको drag and drop यहाँ पर कर सकते हैं sequence यहाँ पर होता है कि आप जैसे आपने देखा होगा 1,2,3,4,5,6 इसको हम बोलते है sequence एक के बाद 2 आ 3 के बाद 4 आएगा ठीक है यहाँ आप कोई काम करते हो तो आपको पता है कि हम इसी sequence में काम करेंगा मानलीजे जैसे आप कोई बी ऐसा काम कर रहे है जिसमें आपको पता है कि पहला आपको यह step यह करना है फिर second step यह करना है थर्ड यह करना है क्योंकि जबता आप first step complete नहीं करोगे second पर आप नहीं जा सकते हो या आप game खेलते हो game में भी आपको पता है कि पहले लेवल आपको complete करना होता है फिर second level होता है फिर third level इस तरह से sequence में भी होता है कि sequence में आप जैसे से यहां पर message box है तो पहले आपका यह run होगा फिर अगर आप एक और message box नहीं डालोगे यह देखिए तो पहले यह run होगा फिर यह message box काम करेगा तो इस तरह से sequence में जो भी add होग वो एक के बाद एक के बाद run होगा तो चलिए हम देखते हैं । यहां message box में आप जैसे से क्लिक करोगे, right side में आपको properties पे, यहाँ पे आप दिखेगा caption और text, caption में क्या होता है, कि message box में, जो सबसे उपर जो दिखता है message box में, वहाँ पे आपको क्या दिखाना है, तो वहाँ पे हमें दिखाना है, hello project, ठीक है, तो यह, हम string लिख रहे हैं, इसलिए आपको double quotation यहाँ यहाँ पे लेना है, यह देखिए, आपको यहाँ double quotation लेना है, और आपको लिखना है, hello project, ठीक है, अब text में आपको, text में आपको क्या दिखाना है, message में जैसे आपका, अगर run होता है, text में आपको क्या दिखाना है, तो यहाँ भी string है, तो आपको double quotation यहाँ पे लेना है, और आपको यहाँ लिखना है, welcome to uipath rpa tutorial, और आप यहाँ पे लिख सकते हैं, चलिए, इतना करके हम, यहाँ पे cursor कही रख देंगे, अब यहाँ पे, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ दिखा रहा है, यहाँ पे, welcome to uipath rpa tutorial, अब चलिए इसको हम run करते हैं, एक और चीज़ में आपको बतायता हूँ, अगर यहाँ पे, जैसे पहले हमने दिखायता है, चलिए, मैं आपको दिखायता हूँ, कि error, यही मैंने हटा दिया, अब देखिए, जैसे आपने double quotation हटा दिया, यहाँ पे, इस तरह का warning message आ रहा है, इसके मतलब error है आपके project में, तो पहले आपको error solve करना है, तब भी आपका project run होगा, तो आप यहाँ पे double quotation डाल दो, फिर देखिए, यह error हट गया, तो अगर यहाँ पे कोई error नहीं है, मतलब आपका project है, वो correct है, आप इसको run कर सकते हैं, तो चलिए इसको run करके देखते हैं, run के लिए, आप यहाँ पे design में जाके, यहाँ पे run पे click कर सकते हैं, और आप अपने keyboard से F5 प्रेस कर सकते हैं, तो जैसे आप F5 प्रेस करोगे, यह देखिए, यहाँ पे message box खुल गया गया, यहाँ लिखा हुआ है, hello project, क्योंकि मैंने caption में डाला था, वहाँ पे, message box में, तो caption में जो डाला था, यहाँ पे उपर दिख गया, hello project, और जो message हमने लिखा था, text में, वह यहाँ पे दिख रहा है, welcome to UiPath RPA Tutorial, तो यह हमने देखा, कैसे message box में, message हो करें, अब देखिए, sequence के, मैं आपको दूसरा बता रहता हूँ, कि sequence में कैसे काम कर रहा है, तो चलिए, एक और message box, हम यहाँ पे डाल देते हैं, यह देखिए, और यहाँ भी हम caption में ले लेते हैं, second, आपको double quote में लेना है, second project, और यहाँ पर text में आपको double quotes हम लिख देना है, this is our first project, यहाँ पर नाम चेंज करते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं, फिर से, यह है, hello project, और चलिए, रन करते हैं, जैसे हम रन करेंगे, क्या होगा, sequence के अंदर जितना भी है, जो ऐसे दो message box में है, तो starting में, जो first जो है, यह run होगा, welcome to uipath का message आपको दीखेगा, उसके बाद आपको यह वाला दीखेगा, तो चलिए, run करते हैं, यहाँ से, देखिए, first जो message box था, यहाँ पर आगया, welcome to uipath rpa tutorial, जैसे आप ok प्रेस करोगे, दूसरा message box, रन होगा, यहाँ पर, देखिए, this is first project, आगया, इस तरह से, sequence में, हम यहाँ पर जो भी add करेंगे, एक के बाद वो run होगा, अब flow chart में, जैसे हम flow chart बनाते हैं, वैसा ही, same flow chart का project होता है, ऐसे flow chart सबसे अच्छा है, वहतर है, आप उसको use कर सकते हैं, उसमें, flow chart में क्या होता है, अगर आप कोई tough project आता है, कोई high level of project कोई आता है, तो आप flow chart का use वैसे करके, आप अपना project बना सकते हैं, तो वह easy है, मैं recommend करता हूँ कि flow chart है, क्योंकि यहां पर sequence में, अगर आपका project बहुत बढ़ा है, तो एक एक करके आपको add करना पड़ेगा, वह आपके लिए बहुत tough होगा, उसको manage करना भी बहुत tough होगा, लेकिन flow chart में वह easy होगा, उसमें आप देख सकते हैं, उसमें एक side में true, false, फिर condition बीच में डाल सकते हैं, फिर decision box के हिसाब से आप उसको आगे बढ़ा सकते हैं, तो वह easy होता है, तो आज हमने सीखा, sequence में कैसे, एक normal message प्रिंट करें, so next video हम देखेंगे, एक कैसे, flow chart में कैसे हम एक, project, short project बना के देखेंगे, thank you friends, thank you for watching this video, please subscribe किजिए मेरे चैनल को, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे, तो please like किजिए, और share किजिए, thank you friends, thank you for watching,